ये लीजिए एकदम गरम गरम क्रिस्पी सिके हुए पकौड़े जिसमें आलू अंदर से एकदम सॉफ्ट और बढ़िया गला हुआ है और ये जो कोटिंग है ये कहीं से भी कच्ची नहीं है, जो कि एक परफेक्ट पकौड़े की पहचान है। नमस्कार दोस्तों, PET POOJA RECIPES में मैं पूजा एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ और इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ परफेक्ट और कृस्पी पकौड़े बनाने के सारे टिप्स एंड ट्रिक्स। यहाँ हम बनाएँगे आलू, प्याज, पनीर और हरी मिर्च के पकौड़ों का एक mix platter, जो कि किसी के भी चाय पे अचानक आ जाने पे एकदम तुरंत से झटपट बन के तैयार हो जाता है। पर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप नए हैं तो चैनल के नीचे का सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा दें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए एक बोल में हम दो कटोरी बेसन को छान के ले लेंगे। तो इस तरह से छलनी से हम बेसन को सबसे पहले छान लेंगे, क्योंकि कई बार बारिश में हम पकौड़े बनाते हैं तो कहीं कोई कीड़े या इम्प्योरिटी ना हो, इस तरह से छान के बेसन लेना ठीक है। और अगर गुठलियाँ आती है तो चम्मच से इस तरह से तोड़ के इसे छान लें। अब इस छने हुए बेसन में नमक डाल देंगे हम सबसे पहले स्वाद के अनुसार, और इसी के साथ डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर भी डाल लेते हैं और आधा चम्मच इसमें डलेगा अजवाइन। आप चाहें तो हथेलियों के बीच में क्रश करके डालें। एक चौथाई चम्मच डालेंगे हींग। हींग के साथ ही बिल्कुल एक चुटकी हम इसमें बेकिंग पाउडर डालेंगे, जिससे कि पकौड़े बहुत अच्छे क्रिस्पी और फूल के बनते हैं। बेकिंग पाउडर के बाद आधा चम्मच हम इसमें डाल लेते हैं सूखी हुई कसूरी मेथी, और अब डालेंगे कटा हुआ धनिया। अब इस बेसन में हम पानी डालेंगे, तो एक ग्लास पानी मैंने यहाँ लिया है। इसमें से आधा ग्लास पानी एक बार हम इसमें डाल देंगे और विस्कर या चम्मच की सहायता से इस तरह से हिलाते हुए पहले इसका गाढ़ा पेस्ट हमें बना लेना है। तो इस तरह से लगातार हिलाते हुए ये देखिए इस कंसिस्टेंसी का हमें पहले पेस्ट बना लेना है और इसके बाद हम बाकी का बचा हुआ पानी डालेंगे। इससे क्या होगा कि बेसन में गुठलियाँ नहीं पड़ेगी। अगर हम सारा पानी एक साथ डाल देंगे तो ये गुंजाइश है कि बेसन में लम्स पड़ जाएँ। इस तरह से आप पहले एक गाढ़ा पेस्ट बना लीजिए। उसके बाद मैंने तीन से चार बड़े चम्मच पानी और डाला है और ये देखिए इस कंसिस्टेंसी का बैटर हमें पकौड़ों को बनाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। तो इस तरह की पोरिंग कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। बैटर रेडी है, इसको पाँच मिनट के लिए रख देते हैं। तब तक हम सब्जियां काट लेते हैं, जिसमें आलू, प्याज, पनीर और तीन हरी मिर्च तीखी वाली मैंने ले ली है। उसके बाद इनको छील के आलू काट लेते हैं पहले। तो आलू को इस तरह से हमें गोल गोल स्लाइसेस के रूप में काटना है। आप जितना पतला काट सकें उतने पतले स्लाइस काटें, जिससे क्या होगा कि तेल में आलू बहुत बढ़िया से गलेगा और कृस्पी पकौड़े बनेंगे। ये देखिए इस तरह से इसे काटना है। और बिल्कुल वैसे ही मैंने प्याज भी गोल काट लिए हैं, पनीर को इस तरह से लंबे लंबे मोटे ब्लॉक्स के रूप में काटा है और मिर्च को भी चीर के बीज निकाल लिए हैं। अब पकौड़े फ्राई करने के लिए कढ़ाई में डीप फ्राइंग के लिए तेल को अच्छे से गर्म करना है। मैं यहाँ ऑलिव ऑयल ले रही हूँ, आप जो भी तेल खाते हैं वो तेल आप ले सकते हैं।
और तेल जब एक बार अच्छा गर्म हो जाएगा तो जो बैटर हमने पकौड़े का बना के रखा था उसमें हमें आधी करछी एकदम गरम गरम तेल डाल देना है। ये देखिए एकदम गरम तेल मैंने डाला है, ये सिजल कर रहा है। और ये गरम तेल को एक बार बैटर में हम अच्छे से मिला देंगे जिससे पकौड़े बहुत सॉफ्ट बनेंगे। बस अब तेल हमारा अच्छा गरम है तो गैस को मीडियम करके और आलू का एक स्लाइस इस तरह से लेके बैटर में डिप करेंगे और इसे कढ़ाई में डाल देंगे। बिल्कुल इस तरह से। ये देखिए तेल इस समय मीडियम हॉट गरम है। एक बार मैंने तेज़ आंच पे इसे गरम किया है और उसके बाद गैस को लो टू मीडियम कर दिया है। और अब एक एक करके इस तरह से आलू के स्लाइसेस को मैं बैटर में डिप करके इसमें डाल रही हूँ। और ये देखिए बैटर में जाते ही बेसन बहुत बढ़िया फूल गया है। बस यही अच्छे पकौड़े की पहचान है। बेसन को हमने बहुत अच्छा फेंटा है, पाँच मिनट के लिए इसे हमने ढक के रख दिया था जिससे बेसन अच्छा फूल गया था। और ये देखिए बढ़िया पकौड़े क्रिस्पी सिक के तैयार हो रहे हैं। और अब गैस की आंच को लो टू मीडियम रख के इसे इस तरह से झारे से पलट पलट के हमें गोल्डन ब्राउन कर लेना है। और इस तरह का सुनहरा सा रंग आने के बाद हम सारे पकौड़ों को निकाल लेंगे। और अब बचे हुए आलू के गोल स्लाइसेस को भी हम बिल्कुल वैसे ही बैटर में डिप कर करके एक एक पकौड़े को इस तरह तेल में डालते जाएंगे। आपको ध्यान रखना है आंच लो टू मीडियम ही रखनी है, तेज़ नहीं करेंगे, नहीं तो आलू अंदर से कच्चा रह जाएगा। आलू धीमी आंच पे ही अच्छे से अंदर से पकेगा क्योंकि आलू बिल्कुल कच्चा है हमारा। और इस तरह से पका के इसे निकाल लेंगे। फिर ये देखिए कितना क्रिस्पी फूला फूला और सॉफ्ट पकोड़ा बना है। तो यहाँ देखिए सारे आलू के पकौड़े फ्राई होके तैयार हो गए हैं। तो तेल को इस तरह से झार के इन्हें निकाल लेते हैं। और अब जैसे हमने आलू के पकौड़े फ्राई किए हैं वैसे ही प्याज के भी कर लेते हैं। तो जो गोल गोल प्याज हमने काट के रखे थे उनको एक एक करके बैटर में डिप करके तेल में डाल देते हैं। और साथ ही मैंने दो पनीर की स्लैब भी बैटर में इस तरह से डिप करके डाल दी है। इनको भी लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई करके हम बाहर निकाल लेंगे। तो झारे से इस तरह से उलट पलट के इनको भी बिल्कुल बढ़िया गोल्डन क्रिस्पी ब्राउन कर लेना है हमें। बिल्कुल इस तरह से ये देखिए प्याज और पनीर के पकौड़े भी रेडी हैं। तो अब सबसे एंड में हम तल लेते हैं तीखी वाली हरी मिर्च के पकौड़े। उसको भी बिल्कुल उसी सेम प्रोसीजर से बैटर में डिप करके लो टू मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। और अब हमारे सारे पकौड़े तैयार हो गए हैं। तो जब तक ये गरम-गरम है इन पे इस तरह से चाट मसाला स्प्रिंकल करें और हाथ से ऊपर नीचे करके हर पकौड़े की सारी सरफेस पे चाट मसाला लगा दें। अब मैं आपको एक पकौड़ा तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना फूला हुआ था ये और अंदर तक प्याज और बेसन बढ़िया पक गया है। तो पकौड़े हमारे अच्छे सिक के तैयार हुए हैं। चलिए अब इसका platter लगा लेते हैं। तो चटनियाँ मैंने यहाँ लगा ली है, हरी चटनी और टमेटो सॉस। अब हम सबसे पहले डाल लेते हैं हमारे पनीर के पकौड़ों की स्लैब। इसके बाद लगा लेते हैं आलू के पकौड़े और अब डाल लेते हैं प्याज और मिर्च के पकौड़े भी। तो बस सज गया है हमारे क्रिस्पी करारे पकौड़ों का platter. एक पकौड़ा तोड़ के हम देखते हैं, अभी काफ़ी गरम है ये pakoda और इसको हम डिप करेंगे चटनी में और ये लीजिए, मज़ा उठाइए गरम गरम पनीर पकौड़े का। तो बस जब आप इन्हें बनाएं तो जो टिप्स और ट्रिक्स मैंने आपको वीडियो में बताए हैं उनका ध्यान रखें। और ये कृस्पी पकौड़े आपको पसंद आए हैं तो वीडियो के नीचे जो लाइक का थम्स अप है उसे दबा दें। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज़ के साथ शेयर करें। कोई क्वेरी है तो कमेंट करें। PET POOJA RECIPES चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छा खाना इसी तरह बनाते रहें।